हेलो गाइज, मेरा नाम है राजू और आप देख रहे हैं education 33। डियर, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अपना handwriting kaise improve kare. दोस्तों, मैंने इस टॉपिक पे बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं जो कि अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको जाकर देखिए। और दोस्तों, बहुत सा बहुत लोगों का कहने का मतलब ये है कि सर आपने जो बताया सभी स्टेप को मैंने फॉलो किया, सभी स्टेप को मैंने प्रयास भी किया, लेकिन मेरा राइटिंग अच्छी नहीं है, फिर भी मेरी राइटिंग इम्प्रूव नहीं हुई, तो मैं क्या करूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में यही चीज़ बताने वाला हूं कि आपने गलती क्या करी होगी जिसके वजह से आपका राइटिंग इम्प्रूव नहीं हुआ। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आप जो वीडियो देखते हो, हो सकता है कि आप पाँच मिनट का वीडियो आप दो ही मिनट वॉच करते हो, एक ही मिनट वॉच करते हो। तो इससे क्या होता है दोस्तों जानते हो, जो मैंने एक स्टेप मतलब कि पाँच मिनट का जो वीडियो है और एक मिनट में मैंने जो चीज़ एक्सप्लेन करके बताया आप उसी को कर देते हो। हो सकता है आपने दो मिनट देखा, दो मिनट में मैंने जो बताया आप उसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के बाद आप वो देखते हो और उसको फॉलो करते हो। आपने हो सकता है पाँच मिनट नहीं देखा, तो इसकी वजह से पहला स्टेप जो मैंने बताया और पहला स्टेप के रिलेटेड ही आगे वाला स्टेप होता है, जिसके वजह से आपने वो चीज़ को छोड़ दिया और दूसरी चीज़ नहीं की। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप कोई भी चीज़ को अगर आप कुछ भी पाना चाहते हो, कुछ भी सुधारना चाहते हो, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको वीडियो देखने से नहीं होगा। ऐसे तो फ्रेंड मैंने इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं जो कि अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसको जाकर अभी भी देख सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, मैंने जो जो चीज़ें स्टेप को बताया है, वीडियो में जितना भी स्टेप बताया है कि handwriting को ऐसे सुधारे, handwriting को सुधारने के लिए ये वाली गलती मत करना, handwriting सुधारने के लिए पेन को ऐसे पकड़ें वैसे पकड़ें। दोस्तों, पेन पकड़ने का कोई भी तरीका नहीं होता है, आपका जैसे आदत है, आपका जैसे मतलब मैं एक तरह से हॉबीज है, उस तरह आप लिख सकते हो। आपका बाएं हाथ से अगर हॉबीज है बाएं हाथ से लिखो, दाएं हाथ से हॉबीज है तो दाएं हाथ से लिखो, ये बात करेक्ट है, ठीक है ना। तो आपको करना क्या होगा कि handwriting सुधारने के लिए मेन जो काम होता है वो होता है कि आप अगर स्पीड लिखते हैं, आप क्या करते हैं, आप पढ़ाई में तेज़ हैं वो मुझे पता है। ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादा पढ़ने वाले का ही राइटिंग ख़राब होता है। वो क्या करता है कि मतलब वो पढ़ते बहुत है, वो पढ़ने बहुत कुछ उसको जानने को मिलता है, लेकिन फिर भी जब वो लिखता है ना तो वो स्पीड हो जाता है, उसका माइंड जो है, उसका दिल का धड़कन थोड़ा उसके अनुसार एक्शन लेता है और उसी की वजह से उसका स्पीड हाथ चलने लगता है।
वो चाहते हैं कि मैं धीरे लिखूं, लेकिन होता नहीं है। उसको लगता है कि कब मैं इस चीज़ को यहाँ पर ले जाऊँ, ये चीज़ मैं जान रहा हूँ, मैं जान रहा हूँ। वो लिखते जाता है, लिखते जाता है, बहुत लिखते, इसी की वजह से उसका स्पीड जो है ना पूरा हाई होता है। और उस उसी को आप अगर कम किए तो बहुत से मतलब handwriting सुधारने का फिफ्टी परसेंट आपने सीख लिया कि handwriting कैसे सुधारा जाता है। दोस्तों, पहले बात कि आप लिखने की स्पीड को धीरे करें। दूसरी बात, आप जो लिखें ऊपर में लाइन ज़रूर लगाएं। तीसरी बात, आप कोई भी लेटर लिखें, मतलब कोई सेंटेंस लिखना नहीं शुरू करें, आप पहले लेटर लिखिए, A B C D, hindi में क ख कुछ हो, आप वो लिखें। उसके बाद आप क्या करें जानते हैं, उसके बाद आप एक पैराग्राफ लिखिए, उसके अनुसार आप देखें कि इसमें कौन सा मैंने कौन सा लेटर मैंने गलत लिखा और उसको फिर से आप उसको कहीं पे नोट कीजिए और फिर आप ये देखिए कि मैंने कौन सी चीज़ें गलत लिखी, मेरा कौन सा राइटिंग ऐसा है जो कि अच्छा नहीं बन रहा है, कौन सा लेटर ख़राब हुआ जो कि मैं अभी उसको सुधारूंगा। तो दोस्तों, इस चीज़ को आपको मानना पड़ेगा, गलती सभी से होता है, सीखने में गलती सभी से होता है। आप घर से बाहर निकलोगे तो आपको ठोकर लगेगा, आप देख कर नहीं चलोगे तो ठोकर लगेगा, सभी को लगता है। और जब लगता है ना दोस्त, तो बहुत बड़ी चीज़ सीख मिलती है। ज़िंदगी का सबसे बड़ा सीख वही होता है, ठोकर लगने के बाद जो सीखता है ना, वो दुनिया का कोई टीचर और कोई भी मतलब कोई नहीं सिखा सकता है, ठीक ना दोस्त। तो आपको यही करना है, वीडियो को पूरा देखो। वीडियो देखने के बाद मैंने जितना भी स्टेप को बताया सबको फॉलो करें। और दोस्तों, तुरंत नहीं होता है, कोई भी चीज़ के लिए थोड़ा मेहनत करने के साथ साथ आपको सब्र भी करना पड़ता है, वो करें, उसके बाद आप हो जाएगा, टेंशन ना लें, उससे कुछ दिक्कत नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही माय डियर फ्रेंड। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर इस कैटेगरी की वीडियो मिलती रहेगी। Thank you.